धनतेरस आने से पहले कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो घर से बाहर तुरंत ही निकाल देनी चाहिए, नहीं तो अगर धनतेरस और दिवाली के दिन अगर ये चीज़ें आपके घर में रहती हैं तो इनसे गरीबी आ सकती है, धन से जुड़ी हुई समस्याएं आ सकती हैं। अगर आप धन की बरकत का कितना भी उपाय करना चाहते हो तो वो उपाय भी कभी फलित नहीं होता। धनतेरस के दिन सभी लोग अपनी अपनी मान्यताओं के और अपनी सामर्थ्य के अनुसार माँ लक्ष्मी जी के आगमन के लिए, उन्हें प्रसन्न करके उनकी कृपा पाने के लिए तरह तरह से पूजा करके उपाय करते हैं और घर में ऐसी शुभ वस्तुएं लाते हैं जिनसे पूरे साल घर में सदा धन में बरकत बनी रहे और माँ लक्ष्मी जी का वास रहे। जिस घर में गंदगी होती है, घर का मुख्य द्वार गंदा होता है, उस घर में कभी भी माँ लक्ष्मी जी का वास नहीं होता। तो ऐसे में धनतेरस के दिन ही घर की अच्छे से साफ सफाई करके माँ लक्ष्मी जी के स्वागत की तैयारियां की जाती हैं। इस दिन नई वस्तुओं की खरीदारी की जाती है, जैसे अपनी अपनी सामर्थ्य के अनुसार कुछ लोग सोने चांदी के आभूषण, सोने चांदी के सिक्के खरीदते हैं, कुछ लोग मिट्टी की मूर्तियां, मिट्टी के दीपक, वस्त्र या फिर बर्तन आदि खरीदते हैं, क्योंकि ऐसी मान्यता है कि इस दिन हम जो भी वस्तु खरीद कर लाते हैं उसमें तेरह गुना लाभ होता है। और फिर धनतेरस को शुभ मुहूर्त में और शाम के समय खरीदारी की जाती है, बाद में खरीदी गई इन वस्तुओं की पूजा की जाती है। लेकिन धनतेरस के दिन ही सफाई से जुड़ी हुई कुछ ऐसी बातें हैं जिन्हें यदि करते हैं तो माँ लक्ष्मी जी उल्टे पैर वापस चली जाती हैं और घर में धन का अभाव हो जाता है, कर्ज लेने की स्थिति आ जाती है, बरकत में कमी आ जाती है। तो अब जानिए कि धनतेरस आने से पहले कौन सी ऐसी वस्तुएं हैं जिन्हें आप जरूर हटा लें, नहीं तो आपके घर में दरिद्रता का वास हो जाएगा। सबसे पहले तो आप सभी को धनतेरस की हार्दिक शुभकामनाएं। धनतेरस के दिन माँ लक्ष्मी जी का स्वागत और आगमन उसी घर में होता है जिस घर में साफ सफाई हो, जिस घर में उजाला हो। जिस घर में रात को द्वार बंद रहता हो या अंधकार रहता हो, उस घर में माँ लक्ष्मी जी नहीं आती। अक्सर लोगों को अपने घर में पुरानी चीज़ें, टूटी फूटी बेकार की चीज़ें इकट्ठा करने का बहुत शौक होता है, लेकिन जिस घर में ऐसी वस्तुएं कबाड़ के रूप में रहती हों उस घर में भी माँ लक्ष्मी जी कभी नहीं आती। तो धनतेरस के दिन सफाई करते समय आप सबसे पहले पुरानी टूटी फूटी कबाड़ वाली चीज़ें घर से बाहर जरूर फेंक दें। इन बेकार की चीज़ों में जैसे कि टूटी हुई बेकार झाड़ू, खंडित हुई मूर्तियाँ, टूटे हुए चप्पल, पुरानी प्लास्टिक की चीज़ें, किचन की पुरानी बेकार चीज़ें और किचन में जिस चाकू में धार ना हो वो चाकू भी घर से फेंक देना चाहिए। और जिस घर में भी ऐसी वस्तुएं रहती हैं वहाँ पर हमेशा धन से जुड़ी हुई परेशानियां रहती हैं और माँ लक्ष्मी जी उस घर में कभी नहीं आती। इसलिए धनतेरस के दिन समय रहते ही इन सभी वस्तुओं को बाहर फेंक देना चाहिए। दूसरी बात कि पूरे घर की साफ सफाई करके धनतेरस के दिन नमक का पोछा लगाना चाहिए और उसके बाद पूरे घर में गंगा जल छिड़कना चाहिए। अपने घर के मुख्य द्वार पर कुछ फूल बिखेरने चाहिए।
ऐसे घर से माँ लक्ष्मी जी बहुत प्रसन्न होती हैं और वहाँ पर अपना स्थायी वास बना लेती हैं। अक्सर घर की महिलाएं धनतेरस के दिन देर से सोकर उठती हैं, तो ऐसा नहीं करना चाहिए। इस दिन ब्रह्म मुहूर्त में यदि हो सके तो उठकर साफ सफाई करके पूजा कर लेनी चाहिए। आपको ये बता दें कि धनतेरस का दिन ही वो दिन होता है जिस दिन माँ लक्ष्मी जी धरती पर विचरण करती हैं और ब्रह्म मुहूर्त के समय सभी नदियों में, आसपास के वातावरण में देवी देवताओं का वास हो जाता है, सकारात्मक शक्तियों का वास हो जाता है। क्योंकि यही वो समय होता है जब धनतेरस के दिन माँ लक्ष्मी जी धरती पर आकर ये देखती हैं कि किस घर में साफ सफाई है और किस घर में सुख शांति है। जिस घर में कलह क्लेश हो, गंदगी हो, उस घर में कभी भी माँ लक्ष्मी जी नहीं जाती। और जिस घर में माँ लक्ष्मी जी का वास हो जाता है उस घर में माँ लक्ष्मी जी धन धान्य और खुशियों के भंडार भर देती हैं, उस घर के सदस्यों की रक्षा करती हैं। उस घर में यदि थोड़ी सी भी मेहनत की जाए तो उसका भी भरपूर फल प्राप्त होता है। धनतेरस के दिन अगर महिलाओं को या कन्याओं को पीरियड्स हो जाएं तो ऐसे में घर की साफ सफाई तो आप कर सकते हैं, लेकिन पूजा पाठ से संबंधित किसी भी वस्तुओं को नहीं छूना चाहिए। यहाँ तक कि घर के पेड़ पौधों में भी आपको पानी नहीं देना चाहिए और खासकर तुलसी जी के पौधे में या शमी का पौधा यदि आपके घर में है तो उसमें भूल से भी आप जल ना दें। आप ये काम अपने घर के किसी अन्य सदस्य से करवा सकती हैं। घर में कभी भी टूटे फूटे या चटके हुए बर्तन जैसे कि कप, गिलास या टूटा हुआ आईना, बंद पड़ी हुई घड़ी या टूटी हुई घड़ी, इस तरह की चीज़ें घर में नहीं रखनी चाहिए। अगर आप धनतेरस से पहले ही इन छोटी-छोटी बातों पर ध्यान देकर इस प्रकार की खराब वस्तुएं अपने घर से निकाल देंगे तो घर में एक तो दरिद्रता नहीं आएगी और अनावश्यक रूप से होने वाले खर्चों पर भी रोक लग जाएगी। ऐसे घर में कभी कलह क्लेश भी नहीं होता है। जिस घर में अधिकतर मकड़ी के जाले लगे रहते हों, समझ लेना चाहिए कि वहां पर माँ लक्ष्मी जी का वास नहीं है। इसलिए घर के मकड़ी के जालों को, चाहे छत हो, मंदिर हो या कमरे हो, कहीं पर भी मकड़ी के जाले नहीं रहने चाहिए। धनतेरस से पहले ये सारे जाले भी अच्छी तरह से साफ कर लेने चाहिए। कुछ लोग घर के अंदर ही अमरूद का या बेर का या नींबू का पेड़ लगा लेते हैं, तो ऐसा नहीं करना चाहिए। इस तरह के कांटेदार पौधे या वृक्ष हमेशा घर के बाहर ही लगाने चाहिए। अगर आपके घर में इस तरह के कांटेदार पौधे हैं तो उन्हें आप तुरंत ही घर से बाहर निकाल दीजिए। अगर आपके घर के अंदर कोई ऐसा पौधा है जिस पर बहुत ज़्यादा खुशबूदार फूल आते हों तो उस पौधे को भी घर के बाहर ही लगाना चाहिए, क्योंकि बहुत ज़्यादा खुशबू वाले पौधे भी नकारात्मक शक्ति को अपनी ओर खींचते हैं। और जिस घर में नकारात्मक ऊर्जा का वास हो जाता है उस घर में परिवार के सदस्यों में बहुत ज़्यादा मनमुटाव और कलह क्लेश की स्थिति हो जाती है। उस घर में दरिद्रता होती है, पति पत्नी के संबंधों में बहुत ज़्यादा कड़वाहटें आ जाती हैं।
कई बार घर की दीवारों पर पीपल का पौधा उगाता है। अगर ऐसा कोई पौधा आपके घर की बाउंड्री पर या छत पर उगाया है तो धनतेरस से पहले पहले उस पौधे को भी आप उखाड़ कर पानी में प्रवाहित कर दें या किसी सार्वजनिक जगह पर जैसे नदी या तालाब आदि के किनारे पर लगा देना चाहिए, क्योंकि पीपल का जो वृक्ष है, पौधा है, वो कभी भी घर के अंदर नहीं लगाया जाता है। अगर आपके घर में तुलसी जी का पौधा बिल्कुल सूख चुका है, बहुत मेहनत करने के बाद भी अगर तुलसी जी हरी नहीं हो पाती हैं, तो उस तुलसी जी के पौधे को आपको उखाड़ कर जल में प्रवाहित कर देना चाहिए और उसके बदले आपको नया तुलसी जी का पौधा अपने घर में लगाना चाहिए। सनातनी धर्म में ये पहचान है कि हर घर में तुलसी जी का पौधा हो और हर दिन तुलसी जी के पौधे में जल अर्पित करके दीपक जरूर जलाना चाहिए। जिस घर में तुलसी जी की पूजा होती है वहाँ पर भगवान विष्णु के साथ साथ माँ लक्ष्मी जी की कृपा भी बनी रहती है। जिस भी घर में रात भर जूठे बर्तन पड़े रहते हों उस घर में भी माँ लक्ष्मी जी कभी नहीं आती। उस घर से माँ लक्ष्मी जी सदा रुष्ट ही रहती हैं। खासकर तवा, चकला, बेलन ऐसी वस्तुओं को कभी भी रात में जूठा नहीं छोड़ना चाहिए। जिस घर में रात भर जूठे बर्तन पड़े रहते हों उस घर में कंगाली का और अकाल मृत्यु का भय भी बन जाता है, क्योंकि रसोई घर में माँ अन्नपूर्णा का वास होता है, इसलिए रसोई घर हमेशा साफ सुथरा होना चाहिए। कुछ लोगों को पैर से ठोकर मारकर दरवाजा बंद करने की या फ्रिज बंद करने की आदत होती है, तो ऐसा करने से भी घर में कंगाली आ जाती है, माँ लक्ष्मी जी नाराज हो जाती हैं। ऐसे घर में धन का आगमन रुक जाता है और इस प्रकार की जो आदतें होती हैं वो जल्दी से जल्दी छोड़ देनी चाहिए। घर का मुख्य द्वार हमेशा साफ होना चाहिए। घर के मुख्य द्वार पर कभी भी जूते चप्पल उतार कर नहीं रखने चाहिए, ना ही घर के मुख्य द्वार पर झाड़ू रखनी चाहिए, क्योंकि झाड़ू को माँ लक्ष्मी जी का प्रतीक माना जाता है। ऐसे में घर की झाड़ू ऐसे स्थान पर रखनी चाहिए जहां पर किसी भी बाहरी व्यक्ति की नज़र उस पर ना पड़े। झाड़ू को कभी भी खड़ा करके नहीं रखना चाहिए और जिस झाड़ू की सींकें बिखरती रहती हों उस झाड़ू को या तो आप बांध कर फिर प्रयोग में लाएं, नहीं तो अगर झाड़ू बहुत ज़्यादा खराब हो गई है तो उसे आप विसर्जित करके और उसके बाद आप नई झाड़ू लाकर उसका पूजन करके और उस झाड़ू पर कच्चा सूत 3 बार लपेटकर फिर उसमें 3 गांठें बांधकर माँ लक्ष्मी जी से प्रार्थना करके उस झाड़ू का प्रयोग करना चाहिए। ऐसा करने से घर में अगर धन की कोई भी परेशानी है, धन से जुड़ी हुई समस्याएं हैं, तो वो समस्याएं दूर हो जाती हैं। कभी भी गरम तवे पर पानी नहीं डालना चाहिए। ऐसा करने से राहु दोष उत्पन्न हो जाता है। अक्सर लोग खाना बनाने के बाद, रोटी सेकने के बाद उस पर ठंडा पानी डालकर उसे जल्दी ठंडा करने की कोशिश करते हैं, तो ऐसा करना आपके लिए हानिकारक हो सकता है।
चकला बेलन हमेशा धुला हुआ होना चाहिए। चकला बेलन के ऊपर आप हमेशा एक कपड़ा ढककर रखें। अगर आपके घर में अलमारी नहीं है तो कपड़ा ढककर रखें, नहीं तो कैबिनेट्स या किचन में जो भी रैक वगैरह आपकी हैं उसमें आपको चकला बेलन रखना चाहिए। चकला बेलन और तवा ऐसी वस्तुएं हैं जो कि हर किसी की नज़र में जल्दी नहीं आनी चाहिए। आप या फिर आपके परिवार के अलावा किसी भी अन्य बाहरी व्यक्ति की नज़र अगर इन वस्तुओं पर पड़ती है तो उससे भी घर में सुख और समृद्धि में कमी आने लगती है। ये थी धनतेरस के दिन साफ सफाई से जुड़ी हुई कुछ जरूरी जानकारी। अगर इन छोटी-छोटी बातों का ध्यान धनतेरस से पहले या धनतेरस के दिन रख लिया जाए तो घर में कभी भी अन्न की, धन और सुख समृद्धि की कमी नहीं रहेगी, बल्कि आपके घर में माँ लक्ष्मी जी की कृपा से धन के भंडार भर जाएंगे। बहुत थोड़ी सी मेहनत करने के बाद भी बहुत ज़्यादा फायदा आपको हो सकता है और घर में कभी भी सुख और समृद्धि में कमी नहीं आएगी। इस तरह से धनतेरस के दिन आप माँ लक्ष्मी जी के स्वागत की तैयारी पूरी श्रद्धा और अपनी सामर्थ्य के अनुसार करें। कभी भी दिखावे के लिए या फिर अपनी सामर्थ्य से बाहर जाकर वस्तुओं की खरीदारी नहीं करनी चाहिए। आपकी जितनी सामर्थ्य हो उसी में आप खुश होकर माँ लक्ष्मी जी का स्वागत सत्कार करें। अगर आप दिवाली के बारे में जानना चाहते हो तो इसकी वीडियो हमारे चैनल पर अपलोडेड है। साथ ही आने वाले समय में जो सूर्य ग्रहण लगने वाला है उसके समय के बारे में और हमारे देश में ये सूर्य ग्रहण कहाँ-कहाँ दिखाई देगा ये जानने के लिए आप हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर लीजिएगा ताकि ये सारी वीडियोस आपको समय से मिल सके। आजकल आप हर दिन हमारे चैनल पर कार्तिक मास की कथाएं भी सुन सकते हैं। अगर आपने इन कथाओं को नहीं सुना है तो आपसे अनुरोध है कि एक बार आप इन कथाओं को जरूर सुनिएगा।